रीस्टार्ट होने के बाद ये अपडेट हो जाएगा। अब आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं ये अपडेट हो चुका होगा। यहाँ पे आप चेक करेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे ये अपडेट हो चुका है। यानी तो आपको क्या करना है, स्टार्ट के ऊपर आपको राइट क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सेटिंग पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको अपडेट दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको अपडेट हिस्ट्री दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको सबसे पहला ऑप्शन ही दिख जाएगा 25120, यानी ये अपडेट हो चुका है। इसके अंदर क्या क्या नया है यदि आप वो देखना चाहते हैं तो यहाँ से क्लिक करके आप वो देख सकते हैं। यानी तो अभी मैं आपको आगे बताने वाला हूँ इस वीडियो में आपको क्या क्या नया मिला है, क्या क्या बग फिक्स हुआ है, वो सब मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले बात करते हैं इस अपडेट के बाद अब आपको A R M sixty four bit का जो प्रोसेसर था उस डिवाइस के अंदर ये सपोर्टेड करना शुरू कर दिया है। अब आपको इस डिवाइस के अंदर dev channel भी सपोर्ट करेगा। अब आप इसको अपडेट कर सकते हैं इस वर्जन का। अब आपको यहाँ पे आईएसओ भी मिल जाएगा, आईएसओ रिलीज कर दिया है। यदि आप ये वाला वर्जन का आईएसओ डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे आके आप आईएसओ डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे नीचे आइएगा, नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको दिख जाएगा, यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा dev channel build 25120, यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद आपको कंफर्म पे क्लिक कर देना है। कंफर्म पे क्लिक करने के बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से यहाँ पे लैंग्वेज सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद कंफर्म पे क्लिक कर देना है। इसके बाद ये विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे क्लिक करके ये वाला आईएसओ फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये आईएसओ रिलीज कर दिया, यहाँ से आप आईएसओ फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद इस वाले अपडेट में यहाँ पे नया विजेट मिलेगा। यहाँ पे आपको desktop के ऊपर ही एक विजेट मिलेगा जिसके अंदर आप यहाँ पे search कर सकते हैं। यहाँ पे आपको यूआरएल search करने के लिए दिख जाएगा। यदि आपके केस में यहाँ पे ऑप्शन नहीं आ रहा होगा तो यहाँ पे आप राइट क्लिक कीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे आपको शो मोर के ऑप्शन पे जाना है, यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा। अभी मेरे केस में नहीं आया है, यहाँ पे अभी कुछ लोगों को ही मिलना शुरू हुआ है। शो search का ऑप्शन दिखेगा, इसके ऊपर आप क्लिक करके उसको डिसेबल कर सकते हैं, इनेबल कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको ये नया चीज मिलेगा इस वर्जन के अंदर। इसके बाद यहाँ पे आपको चेंजेस मिलेगा। इसके अंदर बग था, यानी डेट टाइम के अंदर बग था, इस बग को यहाँ पे फिक्स कर दिया है। यानी तो सजेशन एक्शन के अंदर भी यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे बग था, सजेशन एक्शन के अंदर डेट एंड टाइम आता है, वहाँ पे भी बग था, उसको भी फिक्स कर दिया है। यानी डेट एंड टाइम से रिलेटेड जो भी बग था इसके अंदर फिक्स कर दिया है। इसके बाद जो बग फिक्स किया है यहाँ पे सेटिंग के अंदर, यदि आप लैपटॉप या नहीं तो आपके केस में बैटरी का आइकन दिखता होगा तो यहाँ पे बैटरी का ग्राफ देखने के लिए यहाँ पे क्लिक करते थे तो इसके अंदर यहाँ पे बग था, उस बग को यहाँ पे फिक्स कर दिया है। इसके बाद जो बग फिक्स किया है यहाँ पे वाईफाई के अंदर भी बग था, यहाँ पे जब आप वाईफाई को इनेबल करते थे क्विक सेटिंग के अंदर यहाँ पे बग था तो उसको यहाँ पे फिक्स कर दिया है। अब आपको जो नेक्स्ट बग फिक्स मिलेगा वो टास्क मैनेजर के अंदर यहाँ पे बग था, उस बग को यहाँ पे फिक्स कर दिया है। यदि आप कंट्रास्ट थीम के अंदर यहाँ पे आप इनेबल करते थे तो यहाँ पे performance में कुछ इशू आ रहा था, उस इशू को यहाँ पे फिक्स कर दिया है। इसके बाद जो बग फिक्स किया है यहाँ पे रोल बैक यानी विंडो अपडेट के अंदर रोल बैक करने के टाइम पे कुछ इशू आ रहा था, यानी डब्ल्यू यूजर के लिए इशू आ रहा था उस इशू का इस अपडेट के अंदर फिक्स कर दिया है। इसके बाद जो बग फिक्स हुआ है यहाँ पे एनिमेशन के अंदर, यानी जो भी एनिमेशन आता है विंडो 11 के अंदर उसके अंदर यदि आप व्हील करते थे तो वहाँ पे स्ट्रक का प्रॉब्लम आता था, तो उस प्रॉब्लम को इसके अंदर फिक्स कर दिया है। नेक्स्ट बग फिक्स हुआ है वो गेम वालों के लिए है। यदि आप विंडो 11 के अंदर गेम प्ले करते होंगे उस गेम के अंदर एंटी चीट यूज होता है तो उसके केस में यहाँ पे क्रैश हो जाता था, कुछ बग था, यहाँ पे प्ले नहीं हो रहा था, तो उस बग को इसके अंदर फिक्स कर दिया है। अब आपको जिस भी गेम के अंदर एंटी चीट वाला ये प्रॉब्लम आ रहा था, यानी क्रैश हो रहा था, क्रैशिंग का इशू आ रहा था, वो इशू इसके अंदर फिक्स कर दिया है। तो मोटा मोटा यही अपडेट था। बाकी यदि और भी ज्यादा डिटेल देखना है यहाँ पे क्लिक करके आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको सारा डिटेल दिख जाएगा। आप देख रहे हैं यहाँ पे अपडेट मिल जाएगा। तो जो मेन मेन चीज था वो मैं आपको बता चुका हूँ। और प्लीज गाइस channel को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.